अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर।
अपनी हिंदी सुधारें।
भड़भड़ाना और भिड़ना। दो किवाड़ आपस में टकराए। एक आवाज़ हुई। उस आवाज़ के अनुकरण पर शब्द बना भड़। किवाड़ भड़ से टकराते हैं। उस आवाज़ की बारंबारता के लिए कहा जाने लगा भड़भड़। किताब भड़भड़ करते हैं यानी भड़बड़ाते हैं। उस आवाज़ से मिलती जुलती हर आवाज़ भड़बड़ हो गई। स्टोर में कुछ सामान गिरने पड़ने से बड़ी भड़बड़ हो रही थी। आदमी भी भड़बड़ यानी बकवास करता है, अर्थात भड़बड़ाता है और भड़बड़िया यानी बक्की डींग मारने वाला कहलाता है। उसकी बड़बड़ से उसकी भड़बड़ और उसके बड़बड़ाने से उसका भड़बड़ाना अधिक शोर वाला, अधिक आवाज़ वाला होता है। आदमी की भड़ास भी भड़ से निकली है। जब भड़ की आवाज़ के साथ किवाड़ों के बंद होने की घटना घटती है तो वे या तो स्वयं भिड़ जाते हैं यानी सट जाते हैं या उन्हें कोई भेड़ देता है। भिड़ना माने टकराना हो गया। इसी आधार पर भीड़ भी भिड़ना से बना, क्योंकि उसमें लोग एक दूसरे से भिड़ते हैं, टकराते हैं। लोग बाग परस्पर भिड़ भिड़ कर एक दूसरे से लड़ने भिड़ने लगते हैं। भिड़ना लड़ने के बराबर हो गया। मेरा एक मूडी दोस्त अक्सर दो दोस्तों को एक दूसरे से भिड़ा देता है। आगे बढ़े। व्यवहारिक लोग हर जगह अपना काम भिड़कर करवा लेते हैं। वे तरकीब भिड़ाना जानते हैं, वे भिड़ाऊ होते हैं। अब भिड़ंत को याद कीजिए, जो भिड़े बिना नहीं हो सकती। अंत में मुठभेड़ जो एक कदम आगे है, वो मुट्ठी और भिड़ना से पैदा हुआ है और मूलतः मुट्ठियों के प्रहार से की जाने वाली भिड़ंत है। क्या उसे हम बॉक्सिंग नहीं कह सकते? आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।